FINALRevision में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज जानेंगे Artandculture से रिलेटेड OCTOBER के CurrentaFFairs के बारे में। सबसे पहले है स्वदेश दर्शन 2.0। देखिए ये स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की। इसका जो पहला फेज था उसमें टूरिस्ट सर्किट डेवलप करना था, जैसे रामायण सर्किट। लेकिन ये जो स्वदेश दर्शन 2.0 है इसके तहत डेस्टिनेशन पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने की बात की जा रही है। स्वदेश दर्शन स्कीम 2014-15 में लॉन्च हुई थी और अब 2.0 लॉन्च हुआ है इसका, जो सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है। इसमें 100% खर्च सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी ministry of tourism and culture में। अब यहाँ पर 15 स्टेट्स में 2 या 3 डेस्टिनेशन चुनी गई हैं डेवलप करने के लिए, जैसे मध्य प्रदेश में ग्वालियर, चित्रकूट, खजुराहो को, उत्तर प्रदेश में झांसी और प्रयागराज को, महाराष्ट्र में अजंता और एलोरा की गुफाओं के आसपास टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। आगे जानते हैं निहोसू के बारे में। हाल ही में नई दिल्ली में स्थित जापान के एम्बेसी ने निहोसू नामक एक ड्रिंक को जीआई टैग देने के लिए एप्लीकेशन फिल की है। निहोसू एक जापानीज सेक है। ये एक अल्कोहलिक बेवरेज है, मतलब इसको पीने से नशा होता है। इसका निर्माण फर्मेंटिंग राइस से होता है। जापान में इसे स्पेशल ओकेजन में पिया जाता है। आगे न्यूज़ में है हम्पी एंड खजुराहो के टेम्पल। देखिए इंडिया जी ट्वेंटी का 2022 से 23 का समिट होस्ट करने वाला है, तो जी ट्वेंटी के कल्चरल ट्रैक के लिए हम्पी और खजुराहो को गवर्नमेंट होस्टिंग करने के लिए चुन रही है। बात करें हम्पी की तो तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है, बेलारी डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक में। ये 14 से 16वीं सेंचुरी में विजयनगर एम्पायर की कैपिटल भी रही है। विजयनगर एम्पायर को हरिहर और बुक्का ने 1336 में एस्टैब्लिश किया था। हम्पी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। इसे वर्ल्ड का सबसे बड़ा ओपन एयर म्यूजियम कहा जाता है। यहाँ पर द्रविड़ शैली के मंदिर मिलते हैं। मंदिरों में Krishna temple complex, Vitthal temple complex, Virupaksha temple, stone chariot, Garuda shrine, Pattabhirama temple, lotus महल आदि उपस्थित हैं। 1665 ईस्वी में हुए बैटल ऑफ तालीकोटा में यहाँ के टेम्पल्स को बहुत क्षति पहुंची थी। हाल ही में 50 रुपए की करेंसी नोट पर स्टोन चैरियट या हम्पी के रथ मंदिर को दर्शाया गया है। फिर आगे खजुराहो के टेम्पल, ये मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में उपस्थित हैं। यहाँ पर चंदेल डायनेस्टी ने इसे बनाया था नागर शैली में। 23 टेम्पल्स हैं वेस्टर्न, ईस्टर्न और साउदर्न क्लस्टर में। ये टेम्पल हिंदू और जैन रिलीजन से संबंधित हैं, बलुआ पत्थर से निर्मित हैं। कुछ फेमस टेम्पल हैं कंदरिया महादेव मंदिर जो लॉर्ड शिव को समर्पित है, चित्रगुप्त मंदिर लॉर्ड सूर्य को समर्पित है, चतुर्भुज टेम्पल ये एकमात्र टेम्पल है जिसमें एक भी इरोटिक स्कल्पचर नहीं है। फिर पार्श्वनाथ टेम्पल है जो कि जैन टेम्पल है, इसमें लॉर्ड विष्णु की एक इमेज भी है। फिर Adinath temple, Shantinath temple, Ghantai temple आदि भी फेमस जैन टेम्पल्स हैं। अब आगे जानते हैं महाकाल लोक कॉरिडोर के बारे में। तो हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने महाकाल लोक कॉरिडोर उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में इसका पहला फेज इनॉग्रेट किया। इसमें महाकालेश्वर मंदिर के परिसर को विस्तारित किया जाएगा, मतलब एक्सपेंशन होगा यहाँ का, ताकि व्यवस्थाएं बढ़ाई जा सकें। अब इस कॉरिडोर में दो एंट्रेंस होंगे, एक नंदी द्वार, दूसरा पिनाकी द्वार। साथ ही 900 मीटर का लॉन्ग पेडेस्ट्रियन कॉरिडोर बन रहा है जो महाकाल टेम्पल को भगवान शिव के 108 मुराल्स और 93 स्टैच्यूज से जोड़ेगा।
आगे जानते हैं रोजेटा स्टोन के बारे में। ये एक अभिलेख है जो इजिप्ट का है, लेकिन अभी है यूके के पास। यूके के पास कैसे गया ये? तो जब नेपोलियन अपनी टेरिटरी का विस्तार कर रहा था ना, तब इजिप्ट से ये स्टोन उसे मिला था। जब वहां पर वॉर लड़ा गया था तो यूके और फ्रांस की सेना कंबाइन रूप से उस वॉर में जीत गई थी, और जब इन्होंने संसाधनों का बंटवारा किया तो ये स्टोन यूके के म्यूजियम में चला गया। अब इसे वापस लौटाने की बात की जा रही है। तो याद रखिएगा, रोजेटा स्टोन है इजिप्ट का। आगे बात करते हैं पहाड़ी कम्युनिटी के बारे में। हाल ही में ये शेड्यूल ट्राइब का दर्जा प्राप्त करने की मांग कर रहे हैं। पहाड़ी कम्युनिटी एक लिंग्विस्टिक ग्रुप है। ये ग्रुप कश्मीरी नहीं बोलता, पहाड़ी लैंग्वेज बोलता है। इसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों आते हैं। पीर पंजाल वैली में ये राजौर और पुंछ डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, जम्मू कश्मीर में। पहाड़ी के साथ साथ गुज्जर और बकरवाल भी कश्मीरी लैंग्वेज नहीं बोलते। गुज्जर्स और बकरवाल मुख्यतः मुस्लिम्स हैं। संविधान के आर्टिकल 341 के क्लॉज 1 के अनुसार हमारे भारत का राष्ट्रपति स्टेट के गवर्नर से कंसल्ट करके किसी भी कम्युनिटी को ट्राइबल का स्टेटस दे सकते हैं। आगे जानते हैं textile listed in UNESCO document के बारे में। तो यूनेस्को ने अपनी एक लिस्ट में भारत में बनने वाले हैंडलूम टेक्सटाइल्स को लिस्टेड किया है। 50 टेक्सटाइल हैं इसमें। लिस्ट का टाइटल है handmade for twenty first century safeguarding traditional Indian textile. इन सभी टेक्सटाइल्स की इसमें हिस्ट्रीज को भी बताया गया है और इनकी कहानियाँ भी बताई गई हैं कि इन टेक्सटाइल का बनना कैसे हुआ। ये भी बताया गया है कि किस प्रोसेस से ये टेक्सटाइल बनाए जाते हैं, कौन कौन से टेक्सटाइल हैं। तो नॉर्थ इंडिया से पानीपत से खेस, हिमाचल प्रदेश की चंबा रुमाल, लद्दाख की तिग्मा या वूल टाई और डाई, वाराणसी की अवध जामदानी टेक्निक, फिर साउथ इंडिया से है कर्नाटक से इलकल या लंबाडी और बंजारा एम्ब्रॉयडरी, फिर तंजावुर से सिकलना याकनपेट कलमकारी, तमिलनाडु से है सुगंधी और टोडा एम्ब्रॉयडरी, हिमरू वीव्स है हैदराबाद से, गोवा के हैं Kunbi weaves, Masru weaves and Patola from Gujarat, Maharashtra है हिमरू, वेस्ट बंगाल से है गरत कोरियल, उड़ीसा के संबलपुर से हैं बांदा टाई एंड डाई वीविंग। आगे है भूता कोला। देखिए, हाल ही में कन्नड़ मूवी रिलीज हुई है कंतारा, उसमें यह रिचुअल परफॉर्म हुआ है। डायरेक्टर ने बताया कि ये रिचुअल हिंदुइज्म से जुड़ा हुआ है, लेकिन कुछ लोग इसे ट्राइबल कम्युनिटी का मानते हैं। भूता कोला रिचुअल्स में वहाँ की लोकल कम्युनिटी लोकल स्पिरिट या डिटीज की पूजा करते हैं। एक व्यक्ति खुद को गॉड की तरह दर्शाता है, लोग उससे अपनी समस्याएं बताते हैं और माना जाता है कि उस व्यक्ति में होली स्पिरिट आ जाती है, जिससे उन्हें सॉल्यूशन मिलता है। आगे जानते हैं किट्टूर उत्सव के बारे में। ये दो दिन का फेस्टिवल है जिसे कर्नाटक में सेलिब्रेट किया जाता है। इसे 1824 में हुए पहले ब्रिटिशर्स के खिलाफ फ्रीडम स्ट्रगल के रूप में देखा जाता है। किट्टूर की रानी चेनम्मा ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ युद्ध लड़ा था यहाँ पर 1824 में। अठारह सौ सत्तावन के 30 साल पहले का युद्ध था ये। रानी चेनम्मा किट्टूर की क्वीन थी, जो कि एक कर्नाटक का प्रिंसली स्टेट था। लिंगायत कम्युनिटी से ये बिलोंग करती थी। 15 वर्ष की उम्र में इनका विवाह राजा मल्ल सरजा से हुआ था।
आगे जानते हैं खांगखुई केव के बारे में। ये मणिपुर में उपस्थित है। यहाँ पर बैट्स की कॉलोनी पाई जाती है, चमगादड़ होती है यहाँ पर। तो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स उन कॉलोनीज को खत्म करने की बात कर रहे थे जूलॉजिकल स्टडीज़ के लिए, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। खांगकुई केव की बात करें तो ये नेचुरल लाइमस्टोन केव्स हैं, फोर मेजर केव्स हैं यहाँ पर। खांगकुई कम्युनिटी यहाँ रहती है। वर्ल्ड वॉर सेकंड में जापान के अटैक से बचने के लिए लोकल कम्युनिटीज़ ने यहाँ पर शरण ली थी। इंडो म्यांमार बॉर्डर में है ये, मणिपुर की उखरुल और कामजोंग डिस्ट्रिक्ट में। अब अक्टूबर में Art And Culture में बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for listening.